नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज से ठीक एक सप्ताह बाद यानी सोमवार 21 सितंबर से स्कूल खुलेंगे। इसे लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने अपने ट्विटर हैंडल पर गाइडलाइन शेयर किया है। गौरतलब है कि सरकार ने इक्कीस सितंबर से स्कूल खोले जाने को लेकर पहले ही गाइडलाइन जारी किया है, जिसे राज्य मंत्री ने अपने ट्विटर हैंडल से शेयर किया। आपको बता दें कि सभी बच्चों और खासकर अभिभावकों के लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि सरकारी दिशा निर्देश क्या है जिनके आधार पर स्कूल खुलेंगे और जिनके आधार पर बच्चे स्कूल जा सकेंगे। जानकारी के अनुसार अगले साल बोर्ड की परीक्षा देने वाले बच्चों के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया भी 21 सितंबर से ही शुरू हो जाएगी। झारखंड में पिछले पंद्रह दिनों से मानसून की स्थिति कमजोर बनी हुई है। इससे राज्य में औसत बारिश में तेरह प्रतिशत तक की कमी आई है। मौसम विभाग के निदेशक डॉक्टर एस डी कोटाल ने बताया कि आने वाले एक सप्ताह तक राज्य में मानसून की स्थिति कमजोर रहने की फिलहाल संभावना है। गर्जन और वज्रपात के साथ कुछ इलाकों में बेहतर बारिश हो सकती है। झारखंड में मैट्रिक इंटर संपूरक समेत लगभग आधा दर्जन लंबित परीक्षाएं दुर्गा पूजा से पहले ली जाएगी। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने परीक्षा के आयोजन को लेकर जिलों से रिपोर्ट मांगी है। बता दें कि पिछले दिनों सभी डीईओ से परीक्षा केंद्र निर्धारण को लेकर रिपोर्ट मांगी गई थी। जिलों से यह भी पूछा गया था कि अगर फिलहाल परीक्षा का आयोजन किया जाता है तो संक्रमण से बचाव का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए परीक्षा ली जा सकेगी या नहीं। झारखंड में बारह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से पैंसठ, चतरा से चालीस, देवघर एक सौ छः, धनबाद चौवन, दुमका ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ इक्यावन, गढ़वा तिहत्तर, गिरिडीह एक सौ सात, गोड्डा अट्ठाईस, गुमला छियालीस, हजारीबाग इकतीस, जामताड़ा दो, खूंटी चौदह, कोडरमा नौ, लातेहार सत्ताईस, लोहरदगा चौदह, पाकुड़ दो, पलामू छब्बीस, रामगढ़ निन्यानवे, रांची दो सौ तिरसठ, साहिबगंज नौ, सरायकेला तैंतीस, सिमडेगा ग्यारह और पश्चिमी सिंहभूम से बयालीस मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या बासठ हज़ार सात सौ सैंतीस है, जबकि अड़तालीस हज़ार एक सौ बारह लोग स्वस्थ हुए और पाँच सौ इकसठ की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उनचास लाख छब्बीस हज़ार नौ सौ चौदह है, जबकि अड़तीस लाख छप्पन हज़ार दो सौ छियालीस लोग स्वस्थ हुए और अस्सी हज़ार आठ सौ आठ की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इक्यासी हज़ार नौ सौ ग्यारह मिले हैं, जबकि उनासी हज़ार दो सौ दो लोग स्वस्थ भी हुए हैं। सोमवार को तीन की मृत्यु हुई। सोमवार को पंद्रह सौ उनतीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार है: रांची तैंतीस सौ छियानवे, पूर्वी सिंहभूम सत्ताईस सौ चौरानवे, धनबाद नौ सौ चौबीस, गिरिडीह तीन सौ चौवन, बोकारो चार सौ तेईस, चतरा दो सौ नब्बे, देवघर दो सौ बावन, दुमका दो सौ उन्नीस, गढ़वा एक सौ उनहत्तर, गोड्डा एक सौ सत्रह, गुमला चार सौ आठ, हजारीबाग सात सौ इक्यावन, जामताड़ा अड़तीस, खूंटी दो सौ सत्तर, कोडरमा पाँच सौ पचहत्तर, लातेहार दो सौ बीस, लोहरदगा एक सौ छत्तीस, पाकुड़ अठहत्तर, पलामू एक सौ चार, रामगढ़ नौ सौ तिरासी, साहिबगंज एक सौ तिरानवे, सरायकेला सात सौ नौ, सिमडेगा तीन सौ छब्बीस, पश्चिमी सिंहभूम तीन सौ पचहत्तर मरीज फिलहाल राज्य में एक्टिव हैं।
झारखंड में यूरिया की अब नहीं होगी कालाबाजारी मंत्री। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि राज्य में यूरिया के वितरण से जुड़ी लैप्स पैक्स व अन्य सहकारी समितियों को सशक्त बनाने की दिशा में सरकार हर चयनित सहकारी समिति को पाँच लाख रुपए तक की कार्यशील पूंजी प्रखंड स्तर पर देगी। पंचायत स्तर पर डेढ़ से दो लाख रुपए तक की पूंजी अलग से दी जाएगी, ताकि यूरिया वितरण में 50 प्रतिशत सहकारिता समितियों की सहभागिता के लक्ष्य को हासिल किया जा सके। यह बातें उन्होंने पलामू और हजारीबाग प्रमंडल के सभी जिलों में उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की। सहायक पुलिसकर्मी खुले आसमान के नीचे बिता रहे दिन और रात। नक्सलियों से लड़ने के लिए तीन साल पहले बहाल किए गए सहायक पुलिसकर्मियों का आंदोलन सोमवार 14 सितंबर को भी तीसरे दिन जारी रही। बता दें कि 12 जिलों से आए ये सहायक पुलिसकर्मी दिन की तपती धूप हो या रात खुले आसमान के नीचे ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में अपनी मांगों के समर्थन में डटे हुए हैं। बता दें कि इन्हें राजनीतिक दलों का समर्थन भी मिलने लगा है। हालाँकि कुछ महिला सहायक पुलिसकर्मियों को काफ़ी दिक्कतें का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि इन महिलाओं की गोद में उनके छोटे छोटे बच्चे भी सम्मिलित हैं। गुमला में पुलिस मुठभेड़। गुमला जिला अंतर्गत चैनपुर प्रखंड के कोचागानी जंगल में गुमला पुलिस और भाकपा माओवादी के बीच सोमवार दोपहर में मुठभेड़ हुई। बता दें कि किसी के हताश होने की सूचना नहीं है। पुलिस ने मुठभेड़ स्थल से नक्सलियों के उपयोग की गई सामान भी बरामद किए हैं। आपको बता दें कि पुलिस के अनुसार 15 लाख रुपए का इनामी सब जोनल कमांडर बुद्धेश्वर उरांव सहित 5 लाख का इनामी एरिया कमांडर और 2 लाख का एरिया कमांडर का दस्ता था। पीएम आवास योजना के लिए तीन तक करें आवेदन। शहर के ऐसे लोग जिनके पास अपनी जमीन है पर आवास निर्माण के लिए पैसे नहीं है, ऐसे लोग प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास निर्माण करने के लिए नगर निगम में आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि जिन लोगों द्वारा आवेदन किया जाएगा उन्हें नगर निगम द्वारा दो लाख पच्चीस हजार की राशि आवास निर्माण के लिए दी जाएगी। इसके लिए आवेदक को तीन अक्टूबर तक निगम में आवेदन करना होगा। श्रमिक योजना में निबंधन शुरू। मुख्यमंत्री श्रमिक योजना के तहत शहरी बेरोजगार को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए राज्य सरकार ने निबंधन प्रक्रिया शुरू कर दी है। बता दें कि रोजगार प्राप्त करने के लिए इच्छुक शहरी बेरोजगार प्रज्ञा केंद्र या खुद के मोबाइल से M S Y dot Jharkhand dot G O V dot in पर आवेदन दे सकते हैं। बता दें कि पोर्टल पर आवेदन देने के बाद श्रमिक को पोर्टल जनित यूनिक आवेदक या निबंधन संख्या उनके मोबाइल संख्या पर भेज दी जाएगी। झारखंड में आदिवासियों के धर्मांतरण का मुद्दा संसद में उठा। भारतीय जनता पार्टी के सांसद संजय सेठ ने लोकसभा में मानसून सत्र के पहले दिन सोमवार को झारखंड में आदिवासी समुदायों के धर्मांतरण का मुद्दा उठाया। बता दें कि सोमवार को लोकसभा में कई दलों ने उनका समर्थन भी किया। श्री सेठ ने इस मुद्दे पर राष्ट्रीय स्तर पर व्यापक चर्चा करके स्वतंत्रता इकाई से पूरे प्रकरण की जाँच कराने, आदिवासी हितों, उनकी परंपराओं, उनकी संस्कृति की रक्षा करने की मांग की है।
तीन दिवसीय दुमका दौरे पर मुख्यमंत्री बोले, राज्यवासियों को खुशहाल रखना प्राथमिकता। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren तीन दिवसीय दौरे के क्रम में राज्य की उपराजधानी दुमका पहुँचे। बता दें कि तीन दिवसीय दौरे के पहले दिन सोमवार को दुमका पहुँचने पर जिला प्रशासन की ओर से स्वागत किया गया। उन्होंने कहा कि हमारी पहली प्राथमिकता राज्य का समग्र विकास है ताकि लोग खुशहाल रहे। अपने तीन दिवसीय दौरे में मुख्यमंत्री स्थानीय कार्यक्रम में भाग लेंगे। वहीं विभिन्न योजनाओं का उद्घाटन, शिलान्यास के साथ साथ लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का भी वितरण करेंगे। झारखंड के शिक्षकों को पढ़ाने के साथ साथ अब केस मुकदमा भी निपटाना होगा। राज्य के सरकारी स्कूलों के शिक्षक बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ अब केस मुकदमा भी निपटाएँगे। वैसे शिक्षक जिन्होंने लॉ की डिग्री रखी है, उन्हें इस काम में लाया जाएगा। बता दें कि इसके लिए जिला के लॉ डिग्रीधारी शिक्षकों की सूची मांगी गई है। यह शिक्षक शिक्षा विभाग से जुड़े केस को निपटाने में काम करेंगे। झारखंड के 30 लाख किसानों को पीएम किसान का लाभ। राज्य के सभी किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना से जोड़ने की राज्य सरकार की कोशिशें रंग लाती दिख रही है। बता दें कि पीएम किसान के तहत करीब 30 लाख किसानों के रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। सत्यापन होने के बाद इन्हें योजना का लाभ मिलना शुरू हो जाएगा। फिलहाल साढ़े पंद्रह लाख किसानों को इस योजना का लाभ मिल रहा है। गुमला में पीएलएफआई उग्रवादी को महिलाओं ने लाठी डंडे से मार डाला। गुमला जिला के थाना क्षेत्र अंतर्गत टैसेरा निवासी पीएलएफआई के कुख्यात अपराधी संदीप तिर्की की महिलाओं ने लाठी डंडे से पीट पीट कर हत्या कर दी। मृतक संदीप तिर्की पिछले एक दशक से अपराध की दुनिया में था। लेवी रंगदारी और हत्या के घटनाओं में वह सम्मिलित रहता था। सोमवार की सुबह गाँव की महिलाओं ने लाठी डंडे से पीटकर उसकी हत्या कर डाली। सिमडेगा को नक्सल व अपराध मुक्त बनाना प्राथमिकता, एसपी। सिमडेगा को नक्सल व अपराध मुक्त बनाना मेरी पहली प्राथमिकता होगी। उक्त बातें नए एसपी का पदभार संभालने के बाद डॉक्टर शम्स तबरेज ने कही। तबरेज ने सोमवार को पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि जिला में जनता से मिलकर तथा कनीय अधिकारियों से तालमेल बनाकर छोटी छोटी समस्याओं का भी समाधान किया जाएगा। कोरोना से अधिक आर्थिक बीमारी से लोग ग्रसित, बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के मुताबिक आम नागरिक कोरोना से अधिक आर्थिक बीमारी से ग्रसित हैं। उन्होंने बयान जारी कर इसके लिए केंद्र की नीतियों को जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि इस कारण देश में जीडीपी की दर घटती जा रही है, यह चिंता का विषय है। उन्होंने झारखंड की आर्थिक स्थिति के लिए भी पिछली सरकार को जिम्मेदारी ठहराते हुए कहा कि पूर्व की सरकार में मोमेंटम झारखंड के नाम पर हजारों करोड़ रुपए की लूट हुई है। रामेश्वर उरांव ने शिबू सोरेन को बधाई दी। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष सह राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने झारखंड मुक्ति मोर्चा के अध्यक्ष शिबू सोरेन के राज्यसभा सांसद के रूप में शपथ लेने पर उन्हें बधाई दी है। उरांव ने सोमवार को कहा कि करीब चार दशक से अधिक समय से सक्रिय राजनीति में जनसेवा में जुटे दिसोम गुरु एक बार फिर संसद में झारखंड की आवाज़ बनेंगे।
होम आइसोलेशन की निगरानी के लिए टीम का गठन रांची उपायुक्त। संक्रमण के प्रसार को देखते हुए उपायुक्त छवि रंजन ने सोमवार को एंबुलेंस सेल, आईडीएसपी एवं 1950 कॉल सेंटर की समीक्षा की। बता दें कि बैठक में उपायुक्त छवि रंजन ने कॉल सेंटर की कार्यशैली में सुधार लाने का भी निर्देश दिया है। साथ ही उन्होंने कहा कि होम आइसोलेशन में रहने वाले लोगों की निगरानी के लिए एक अलग से टीम का गठन करने का निर्देश दिया गया। स्कूली बच्चों की मानसिक परेशानी दूर करने के लिए टोल फ्री नंबर जारी। राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं की मानसिक परेशानियाँ दूर की जाएगी। कोरोना महामारी के संक्रमण काल में स्कूल बंद है, ऐसे में बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य और परीक्षा को लेकर उन्हें टिप्स दिए जाएँगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने एक टोल फ्री नंबर अस्सी छियालीस ग्यारह ट्रिपल जीरो सेवन जारी किया है। बता दें कि इस नंबर पर मंगलवार को 11 बजे से 1 बजे तक बच्चे और अभिभावक निःशुल्क फोन कर सुझाव प्राप्त कर सकते हैं। सहायक पुलिस कर्मियों पर एफआईआर दर्ज। राज्य के नक्सल प्रभावित जिलों में ढाई हजार सहायक पुलिसकर्मी सोमवार को तीसरे दिन सीएम आवास को घेराव करने पहुँचे। हालाँकि उन्हें राजभवन और सीएम आवास के पहले ही बैरिकेडिंग कर जिला पुलिस के जवानों ने रोक दिया। इस मौके पर सिटी एसपी और डीएसपी अमित सिंह ने उन्हें समझाया, लेकिन वे नहीं माने। इसके बाद रांची के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने आंदोलनकारी सहायक पुलिस कर्मियों के बीच बातचीत की।
काफी।
काफी समझाने के बाद वे मोराबादी मैदान की ओर लौट गए। बता दें कि घेराव करने को लेकर देर शाम 20 सहायक पुलिस कर्मियों पर नामजद, जबकि एक हजार अज्ञात सहायक पुलिस कर्मियों पर लालपुर थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। इन सभी पर कोविड नाइन्टीन का उल्लंघन करने, धारा 144 का उल्लंघन करने सहित अन्य धाराओं में प्राथमिकी दर्ज की गई है। धन्यवाद। आज का सवाल, क्या हेमंत सरकार बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने में सफल होगी या नहीं? आप अपना सुझाव अवश्य दें, क्योंकि तीन दिवसीय दुमका दौरा के दौरान मुख्यमंत्री राज्यवासियों को खुशहाल देखना चाहते हैं। वहीं एक तरफ सहायक पुलिस कर्मियों पर लाठी डंडा के बाद एफआईआर भी दर्ज करा रहे हैं। तो आप अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि आप व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें। आप बहुत सारे लोगों व्हाट्सएप पर नहीं शेयर करते हैं, तो प्लीज़ आप व्हाट्सएप पर शेयर करें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, जिससे कि सभी के पास वीडियो पहुँच सके। Thank you.